आज नवरात्रे का चौथा दिन है यानि की मा कुश्मांडा की आराधना का दिन आज का दिन बेहत खास है ऐसा माना जाता है कि ब्रमान की रचना के लिए सूर्य की उर्जा की आवशक्ता थी और मा कुश्मांडा ने सूर्य के सामने खड़े होकर हलकी से मुस्कुराहट के ज जैसा ही है जिसमें बने रहना सुर्य के ताप जहलने जैसा है जिसमें की पावर तो काफी जादा है लेकिन हम इस पावर को अपने ग्यांग की शक्ति याने की learning और research से ही बहतर कर सकते हैं और अगर हमें कभी loss भी हो जाता है तो मा कुश्मांडा की ही तरह हमें मुस्कुराते रहना है और अपनी अगली जीत की तैयारी शुरू कर देनी है तो नवरात्रे के चौसे दिन की सीख ये है कि शेर मारकेट में बने रहने के लिए लर्निंग और रिसर्च की एनरजी तो चाहिए साथ ही आपको चाहिए मुश्किलों में मुस्कुराने का होसला भी तो आज की इस वीडियो में इतना ही